Hello friends, good night, good evening. और मैं हूं आपका होस्ट राम कुमार Rathi. Rathi prakrti premi channel पर आपका फिर से स्वागत है दोस्तों। काफ़ी दिनों के बाद आज हम फिर एक नया वीडियो एक नए समय पर बनाने जा रहे हैं। तो दोस्तों आज हम अपने घर पे ही और दिवाली के बाद, दिवाली के बाद Delhi को छोड़ कर के धुआं ही धुआं, और यहाँ ठंड इतनी है, बोलने भी, बोलने में भी काफ़ी ज़ोर लग रहा है क्योंकि यहाँ ठंड ज़्यादा है। मैं इस टाइम Nainital में और अपने घर से ही ये वीडियो बना रहा हूँ। तो मेरे यहाँ पर कुछ फ्रेंड्स जिन्होंने यहाँ प्लॉटिंग करी हुई है, ज़मीन ली हुई है, उनका मकान बन रहा है और वो लोग भी Delhi के दिवाली के धुएं से बचते बचाते हुए लास्ट में उन्होंने कुछ समय के लिए Delhi को भी छोड़ा, इसीलिए कि कुछ दिन हम सुकून की सांस ले सकें, ऑक्सीजन ले सकें, क्योंकि Delhi के अंदर आप लोगों को पता है दिवाली के बाद कुछ पटाखों का धुआं और कुछ ही पराली का धुआं, जो कि हमारे किसानों के द्वारा सुनने में आया है कि पराली जलाई जाती है, और उन सबसे बचते बचाते हुए एक फैमिली पहाड़ के अंदर पहुंच गई और उनको यहाँ अच्छा लग रहा है, उनको यहाँ अच्छी तरीके से सांस आ रहा है, ऑक्सीजन अच्छी मिल रही है। रात का समय है, आसमान में चांद चमक रहा है और इस समय मैं अपने गार्डन के अंदर हूँ और गार्डन के अंदर अंगीठी के ऊपर, अंगीठी के ऊपर अब खाना बन रहा है, ये देख सकते हो। ये Delhi से आया हुआ परिवार, ये छोटा सा मुन्ना बच्चा। हेलो, क्या नाम है बेटा?
हेलो, मेरा नाम अद्विक है।
अद्विक है, कहाँ से आ रहे हो?
मैं Delhi से आ रहा हूँ।
Delhi से क्यों आए हो, क्या दिक्कत होगी Delhi में?
Delhi में पट, पटाखों का धुआं हो रहा है।
अरे ये बच्चा भी धुएं से परेशान और इनके मम्मी पापा भी परेशान। और अब ये भोजन चल रहा है अंगीठी के ऊपर ये खाना। और तो फ्रेंड्स मैं उन बच्चों से मिलवाता हूँ जो आज Delhi से आए हैं। थोड़ा बेटा चेयर आगे करो, तुम्हारी शक्ल पे अंधेरा है, इधर आओ आगे, चेयर आगे करो। ये बैठिए बैठिए। हाँ आप बताइए कहाँ से आए हो?
I am For Delhi.
Very good English बोलता है बच्चा, Delhi का रहने वाला है, कोई बात नहीं, हमें हिंदी आती बेटा। अच्छा what problem यहाँ क्यों आए थे आप? क्या क्या प्रॉब्लम थी आपको यहाँ आने की? क्यों क्या ज़रूरत पड़ी थी यहाँ पे?
Crackers pollution.
Oh my God बेटा थोड़ी बहुत अंग्रेज़ी मुझे भी आती है। और ये बच्चा pollution के वजह से Delhi छोड़ के, वो समझ जाओ pollution pollution कुछ भी हो सकता है। और भावनाओं पे ना जाएँ। और दोस्तों, और यहाँ देखिए, भोजन भी चल रहा है अंगीठी पे। अंगीठी के ऊपर खाना भी पक रहा है। और खाना बनाने वाले, ये देखिए कितने ज़ोर शोर से खाना बन रहा है। और ये ये Delhi से हैं विनोद कुमार जी, engineer. और सर क्या चल रहा है? खाना वाना हो रहा है? हेलो।
खाना चल रहा है।
अच्छा अच्छा। और ये Delhi से आने की वजह क्या थी?
Delhi से आने की वजह बस pollution क्योंकि मैं एक अस्थमेटिक पर्सन हूँ मैं।
अच्छा। ओ my God.
तो इसलिए बस यही सोचा कि अभी यहाँ से निकलते हैं और भाई अपने प्राकृतिक
हाँ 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 हाँ। Rathi prakrti premi के निवास पे आ गए।
बिल्कुल आगे और थोड़ा सा अंकल जी आजकल थोड़े से अपने प्लॉट के भी बनवा रहे हैं वहाँ पे तो अंकल जी आजकल <laughs> ठेकेदार भी बने हुए हैं।
हाँ। ये देखिए, इन्होंने मुझे बताया, क्योंकि इन्होंने भी अपना यहाँ पे एक अच्छा सा बड़ा सा प्लॉट लिया है और बिल्कुल पहाड़ के टॉप पर लिया है और वहाँ पर कंस्ट्रक्शन का काम इनका चल रहा है। और इनके साथ फैमिली आई है। हाँ बेटा, हेलो।
हेलो.
बच्चों को भी मैंने डिस्टर्ब कर दिया, भोजन चल रहा है। कैसे बेटा?
Fine.
कैसा लग रहा है यहाँ पे? बोलो बोलो।
Natural.
Natural. कैसा फील हो रहा है यहाँ?
Suffo- out of suffocation.
Very good. यानी कि कुल मिलाकर के आपको यहाँ पे नेचर में आने से, नेचर में आने से आपको अच्छा लग रहा है। वेरी गुड। और ये, ये थे Delhi के एक छोटे से engineer की फैमिली, और जो Delhi के pollution की वजह से यहाँ पहाड़ में, पहाड़ में अपना सुख के दो पल और एक अच्छी ऑक्सीजन पाने के लिए, और मैंने कहा एक छोटा सा engineer, ये छोटा सा engineer नहीं, ये बड़ा सा engineer है, परंतु परिवार छोटा सा है। मेरा बोलने का लहजा कुछ दूसरा था। और तो दोस्तों, ये लोग Delhi से और Delhi से यहाँ आकर के इनको अच्छा लग रहा है। और रात में ये मेरे गार्डन में उगी हुई सब्ज़ियाँ और इसका लुत्फ़ उठा रहे हैं, सब ऑर्गेनिक है। ऊपर चंद्रमा है, सामने लाइटिंग ही लाइटिंग, पहाड़ के अंदर ये नज़ारे आम होते हैं दोस्तों। तो फ्रेंड्स, हम फिर नई वीडियो में मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट रामकुमार राठी और Rathi prakriti premi चैनल पर फिर से स्वागत है दोस्तों। मेरा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें। नमस्कार।